नीज़ फार्मुला को लोग डिस्कस कर लेंगे इसके पढ़ने के बाद और रिफ्रेक्टिव नेक्स कर लिए थे तो बहुत इंपोटिव नहीं ताफिक था वह तो हम उसको एक अलग वीडियो में सेपरेट बनाएं उसको बात देख लिजेगा और अपनों पढ़ते हैं मीरर फार्मने पर क्योश्चन तो देखो यह क्योश्चन बूर्ड एक जाम का है और इसको देखते हैं बुला गए कानकेव मीरर प्रोडियू से रियल इमेज देखे बोला गया है कि इमेज का जो हाइट है हाइट आफ इमेज जो दिया गया है टू सेंटीमीटर तो हाइट आफ इमेज यहाँ पर लिख लो हाइट आफ इमेज उससे हाइट आफ इमेज को हम लोग दिखाते हैं कैपिटलाइज से तो यहाँ पर टू सेंटीमीटर दिया गया है लेकि यह चाँ जो प्लॉस में ओगा कि माइनस में होगा तो यहां परниц frame आप करता है कि यहां जैसे डिए क्या लेते हैं प्लॉस लेते हैं माइनस में प्लॉस को किमिते हैं तो यह आपको साइन कर्मेंड या दखना पड़ता यहां देखिएगा कि इमेज का जो हाइट है यह माइनस टू लेंगे निगेटिव लेंगे क्यों लेंगे क्यों कि यहां इमेज रियल बन रहा है और रियल बनेगा तो इनवर्टर बनेगा इमेज उल्टा बन रहा होगा नीचे बन रहा होगा तो इसलिए माइनस यहां पर लेंगे और ये height किसका दिया है, ये 2 cm जो image की height है, ये कितने object की किस height से आ रही है, 0.5 cm ये object का height दिया गया है, देख लो, बलागे न, of an object from इतना cm, तो height of object, तो height of object को जो दिखाते है O से, तो height of object student ये दिया गया है, मलब इसको capital O से दिखाते हैं, ये plus 5 होगा, क्योंकि object जब भी होग तो सिधा ही खागा होगा, उल्टा तो होगा नहीं, इसे लिए plus लेंगे, और इसमें क्यानी फिर्मेशन दिया गया है, कि 10 cm away from the mirror, mirror से 10 cm अवे है, तो ये u दिया है, तो u जो होगा negative होता है, ये हमेशा left side में होता है, तो ये हो गया minus 10 cm, क्या पुछा गया, find a position of the image, position of the image का गया, वी के वैलू, तो लगा तो यहां से फार्मूला, मैगनिफिकेशन का, जब भी I और O आया है, तो हमेशा M इकोल्ट लिखा करो, I upon O equal to minus V upon U, ये फार्मूला होता है, minus V upon U, बहुत ये काम्याब फार्मूला है, इसका बहुत बार यूच किया जाता है, समझ लो, तो य मैगनिफिकेशन पूछा बाता, तो निकालते हैं यहां से, क्योंकि यहां पर I दिया है, O दिया है, U दिया है, तो V पुछा गया है, वी पुछा गया है, और F पुछा गया है, focal length, तो पहले V निकाल लेते हैं, V निकल जाएगा, तो U दिया ही है, तो मिरियर्ट फार्मूल किसका प्लस है, किसका माइनस यहां पर साइन है, अबजेक्ट किसमें प्लस 5 में है, और यह माइनस तो फार्मूले का V, V तो निकालना है, और अपान U, U क्या है, माइनस 10 है, तो देख सकते हो, माइनस माइनस कड़ गया, तो क्या हो जाएगा, यहां पर student यह जो 0.5 दिया गया है, इसको अब लोगो ध्यान समझेगा न, यहां पर 0.5 दिया गया है, तो इसको अब लोगो 0.5 यहां पर लिखो, प्लस में 0.5 है, यह 0.5 है, प्लस में, तो यहां प्लस में यह कितना है, 0.5 है, वैसे हम लोगो का तरीका सही है करने का लेकिन जो केस्ट में था 0.5 थ ग्यून सなた'll do so अंग you को जैगा न फौरी सिंटीमिटर बनेगा 20 सिंटीमीटर है मइनल साइट में यसी साइड में आब rice यून साइड में ग्र hy तो यह हो गया student देख लो V का value तो V का value negative क्या सो करता है nature, find a position of the image पुछा गया है nature नहीं पुछा गया है position तो V निकल गया, अब focal निकल निकलने के लिए क्या करोगे लगा तो mirror formula तो 1 upon F equal to क्या होता है 1 upon V plus 1 upon U होता है तो 1 upon F equal to 1 upon V V क्या है, minus 40 है plus 1 upon U U कितना है, देखिए, minus 10 दिया गया है plus minus क्या हो जागा minus हो जाएगा, तो इसको हम मिटा कर सीधे यहाँ पर minus कर देते हैं, इतना हमे इस minus को उपर दे दो, जैसे यह minus जो नीचे है, तो इसको उपर ही लिखो इससे calculation करने में आसानी रहेगी तो equal to यह minus 1 इस minus को नीचे बाल एक उपर दे दिये इस कैलिस्ट्रम कितना हो जगा 40 हो जाएगा यह 1 upon F equal to इसको कितना जगा बताईए तो minus 1 10 for 40 हो जाएगा तो यहाँ सागर देखोगे, तो 1 upon F equal to हो जाएगा, minus 6 upon 40 हो जाएगा अब student इसको उल्टा कर दो तो इसको उल्टा करोगे, तो क्या हो जाएगा यहाँ से हम देख लेक कैमरे में दीखर आइकन है, एक बाद चेक कर लेते हैं हाँ, यहाँ पाद दीखरा होगा अच्छा से तो यहाँ से देखो, F equal to कितना हो जाएगा माइनस 40 upon 6 हो जाएगा और इसको काड लो, तो यहाँ जाएगा माइनस 20 upon 3, 2 से काड दिये तो यह आगे निगेटिव में तो माइनस 20 upon 3 सिंटीमीटर आ जाएगा तो इसको आप नोट कर लो, हाँ, decimal में उसको आप चेंज कर लीजेगा और decimal में चेंज करके बार उसको मिला देना देखना कितना आएगा यहाँ से यहाँ से 10, 4 जाब 40 हो जाएगा यहाँ वो 4 होना चाहिए LCM लोगे तो 10, 4 जाब 40 हो जाएगा तो यहाँ माइनस 5 आएगा LCM लोगे चेक कर लो यहाँ पर यह उल्टा करोगे तो 5 सीधी आप आँसरी आजाएगा तो यह माइनस 8 हो जाएगा यहाँ पर करोगे तो माइनस 8 आजाएगा तो फोकल लेंथ माइनस 8 आएगा यहाँ से क्लिक्रेशन कर लेना 10, 4 जाब 40 तो LCM लोगे कर सकते हो तो फोकल लेंथ आगया माइनस 8 सेंटीमीटर तो यहाँ लिख देते हैं फोकल लेंथ आगया माइनस 8 सेंटीमीटर और V की जो वह वह आगी वह माइनस 40 सेंटीमीटर आ गई तो आप देख सकते हो कि यह क्योशन डन हो गया बहुत अच्छा यहाँ पर तुरूंत कमेंट कर दिया होंगे बच्चे की यहाँ पर ऐसे नहीं होगा तो इसको देख लेना यहाँ पर LCM लेंगे 10, 4 जा 40 तो 4 बढ़ जाएगा तो माइनस 4, माइनस 4 कितना हो जागा माइनस 5 तो बहुत अच्छा इसको नटकोल इसके बाद देखते हैं अगरा क्योशन तो यहाँ पर बोला गया है कि एक डेंटिस्ट है वो यूज कर रहा है कि समाल कानकेव मीरर तो यहाँ बोल दिया गया कि कानकेव मीरर यह यूज कर रहा है तो यह तो साइन्क करने अच्छा नहीं पड़ी होगे यह पी यह ए एस जी ची है इसका है यह यहाँ से यह सो खुल देखिए फोकल नंथ तो इसको मीर हम समिल देख यह एक यह एक से बोल दें तो दुदह कोई लेफ्ट में चला गया तो मलब इसका फोकल ने निगेटिव का distance है अब्जेक्ट का distance है ये यू दिया गया है तो यू भी क्या होगा निगेटिवी होगा तो बोला गया है find करना है M M का मतलब क्या समय यह मालब magnification Magnification find करना है image का तो magnification का student formula होता है वो क्या होता है m equal to i upon o equal to minus v upon u होता है तो यहां तो image का size और object का size पता ही नहीं है तो हम लोग यह यूज़ करेंगे formula तो हम लोग किसका यूज़ करेंगे formula m equal to minus v upon u का यूज़ करेंगे तो ध्यान से देखो तो u पता है रख दोगे लेकि वी नहीं बता है भी कहा से निकालेंगे भी निकालने के लिए यूज कर देंगे mirror formula तो कभी कभी यहीं होता है कि इस formula में i HOW macht so ao इसी निकालेंगे कभी कभी दवी को सकता पड़ जाती है तो यह बहुत कामयाब formula है तो यहां से स्ट्टूडियंट रिदागा mirror अगर फर्मनों यूज कर लें तो क्या होगा ? iq buyers अपन फॉर्माटन कितना हो जाएगा ü तो यहां मैवित या dense 3 other 3 स्वी यहां से स्टुडिant देखेंगे तो यहां से LCM कितना हो जागा 3 ओट हो गा 6, 3 तूजा 6, माइनस 3, 2, 3 जा 6, 3 तूजा 6 हो जागा बोल और रहे हैं, लिख कुछ और रहे हैं, 3 तूजा 6, माइनस 2, 2, 3 जा 6, 3 बंजा 3, equal to 1 upon V, तो 3 में से 2 जागा कितना हो जागा 1, तो 1 upon 6 equal to हो जागा 1 upon V, इसको उल्टा कर दो, तो 6 equal to जागा V, मलब V की जो value आ गई, वो प्लस 6 में आ रही है, मलब V 6 centimeter आ गया student, तो बस M निकाल लो यहां पर, तो M equal to क्या होता है, minus V upon U, इसी का यूज़ कर लो, तो minus V, V कितना है, V कितना दिया गया है, बताइए यहां पर, प्लस में 6 दिया गया है, और U, U कितना दिया गया है, तो U की जो value आ रही है, minus 2 आ रही है, तो minus से minus कर जागा, यह जागा 2, 3, 6, मलब कि यहां पर जो M की student value आ रही है, वो plus 3 centimeter आ रही है, मलब magnification जो हो जागा, वो 3 times जादा हो जाएगा, तो देख सकते हो कि यहां पर जो M की value आ रही है, 3 आ रही है, 3 आने का मतलब क्या student आप समझें, कि 3 आने का meaning क्या है, 3 आने का मतलब क्या हुआ, कि magnification जो है 3 times है, मतलब कि जो size of image है, मतलब जिस tooth को देखा जा रहा था, जैसे dentist जब tooth को देखेगा, तो जो mirror का use करता है, तो इसमें जो tooth का size होता है, बड़ा हो जाता है, magnify कर देता है mirror, तो 3 आने का मतलब यही है, कि जो image का size है, वो object की size का 3 times ज़्यादा हो गया, आपका tooth का size है, वो 3 times बढ़ जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, यह है magnify केशन का मतलब, तो plus 3 आ रहा है, तो देख सकते हो, असाने से सको कर सकते थे, तो यह formula बहुत important है, इसका हमें use बहुत बार करना पड़ता है, तो अगर इतना याद है mirror formula देखी हो, यह भी use करी रहे हैं, तो आप mirror formula कोई भी question कर सकते हो, इसमें आप कोई problem नहीं होगा, इसको note करो, एक दो question और देखते हैं, ओके students देखे एक और question दिया गया है, बला गया है कि an object is kept at a distance of 15 cm from a concave mirror, बला गया है, concave mirror से 15 cm की distance पर एक object रखा गया है, तो u हो जाएगा minus 15 cm, क्योंकि जो distance object का है, तो negative क्यों लेगें, क्योंकि यह हमें सा negative ही होता है, left side में रखा जाता है, और radius of curvature दिया गया है, radius of curvature पढ़िए 30, find the position of image, तो radius of curvature दिया गया है 30 cm, तो यह student जो हो जाएगा, focal length कितना होता, radius of curvature का half हो जाएगा, तो focal length हो जाएगा 15 cm, लेकिन आपसे question है कि यह प्लस में होगा कि माइनस में होगा, कि कानके mirror का focal length क्या होता है, negative होता है, तो focal length यहाँ से पता ही हो गया, यू पता ही हो गया, तो आप position आप image बता सकते हो, position आप image का वनो V पुछा गया है, तो mirror फ़र लगाओ, तो 1 upon F equal to क्या हो जाएगा, 1 upon V प्लस 1 upon U, तो यहाँ से हो जाएगा 1 upon F equal to 1 upon V, V कितना दिया गया है, V तो निकालना ही है, तो यहाँ आप focal length पता ही है, तो focal length लग दो, यह हो गया minus 15, V आपको निकालना है, plus 1 upon U, U कितना दिया गया है, minus 15, तो यह 1 upon minus 15 plus minus हो जाएगा, तो 1 upon V minus 1 upon 15 हो गया, तो यह minus उधर जाएगा, तो क्या हो जाएगा, plus हो जाएगा, तो minus 1 upon 15 plus 1 upon 15, और equal to हो जाएगा 1 upon V, समझो, यह minus उधर गया, तो क्या हो जाएगा, plus, यह कड़ गया, तो 0 आ जाएगा तो 0 equal to 1 upon V हो जाएगा इसके नीचे क्या है 1 है V निकालना है उल्टा कर दो तो यह 1 upon 0 हो जाएगा यह V upon 1 हो जाएगा मलब V की वहलू V upon 1 भी ही आएगा तो V upon 0 आ गया 1 upon 0 का मलब होता है infinite 1 में 0 को डिवाइड करोगे तो तो answer infinite आता है इसको infinite बोलते है at infinity तो इसको infinity बोलते है इस सिंबल को मलब की जो आपका V की वहलू आ गई infinity आ गई मलब आपका image जो बनेगा वो infinity बनेगा image आपका बनेगा at infinity मलब infinite पर image आपका बनेगा और ऐसे भी student अगर थोड़ा सा दिमाग लगा हो तो अगर ray diagram पढ़े होगे तो कानके mirror का ray diagram क्या होता था ध्यान से अगर देखो तो यह कानके mirror है यहाँ पर होता है pole इसको बोलते हैं focus यह होता है center of curvature object यहाँ से बोला गया थे यह logical question था इस बच्चे इसको बीना किये बता सकते थे यह बोला गया कि object जो है 15 cm की distance पर रखा गया है और radius आप करवेचर 30 है तो यहाँ से बता सकते हो कि focal length 15 है करने का मलब कि focal length भी 15 है यू भी 15 है अगर दोनों के value सेम है यू और एफ के value सेम है मतलब कि object जो है mirror से 15 cm की distance पर रखा गया है और focal length भी 15 है मतलब यहाँ से अगर देखो तो यहाँ से यहाँ तक आपका जो object है यहाँ से distance कितना है 15 cm दिया गया है निगेटिव में होगा आप focal length भी यहीं पर है इसका तो इसका मतलब कि इस case में जब भी value सेम आएगी दोनों की तो answer में सा infinity आगा क्योंकि अगर यहाँ से लोग ray of light ड्रा करते हैं माल लेते हैं कि object यहाँ पर है तो यहाँ पर focus पर जब object होगा यह खुद आपको common sense यूज करना है कि object जो फोकस पर हो गया है क्योंकि यूभी कितना 15 है यह भी 15 है मालब कि object एक दम focus पर ही खड़ा होगा तो focus पर खड़ा होगा तो यहाँ से radiogram बनाओ इसमें टार्ट केमरे में टूटो 6 case बनता था 6 case तो 6 case में यह भी एक case था कि जब focus पर आपको खड़ा होगा तो एक ray of light यहाँ से निकालेंगे तो यह कहां से होकर जाएगे focus से होकर जाती थी और एक center of curvature से light को निकालते थे कि इस object से एक center of curvature से light जाती थी तो उसी direction में वापस आ जाती थी तो यहाँ पर यह line पैडल हो जाती थी और जब दो line आपस पैडल होती है तो वो कहां मिलती है इन्फाइनाइट पर बोलते थे तो image बनता था infinite पर तो यह भी एक case था लोग पढ़े थे तो diagram से भी सोचते हो लेकिन एक याद को लो note में कि अगर u की value और f की value कहीं भी से माज़ा question में बोल दे तो आप समझ जना कि उस case में इमेज कहां बनेगा इन्फाइनाइट पर बनेगा क्योंकि उस समय object कहां ख़ड़ा होगा focus पर ही खड़ा होगा तो focus पर अगर object खड़ा है क्योंकि object का distance यहां से 15 है और focal length भी 15 है तो इसका मतलब यहीं है कि यह focus पर ही खड़ा है और जब focus पर खड़ा होगा तो image कहां बनेगा infinite पर तो इसको भी ना किये बता सकते हैं तो वैसे mathematical calculation करके मों देख लिए क्या असर कितना आएगा infinity आएगा तो यह भी एक बहुत अच्छा question था इसको note call इसके बाद देखते हैं को और question when an object is placed at a distance of 60 cm from it मलब concaminar से 60 cm की distance from object है यह यू दिया गया है अब बोला गया है where should the object be placed बोला गया है कि object को कहां रखा जाए so that the size of the image becomes 1 upon 3 of that of object मलब object को कहां रखा जाए मलब यू पुछा गया है मलब यहां पर देखो यह जो जिस्षे की magnification 1 upon 3 हो जाए बोला गया कि size of image जो हो जाए 1 upon 3 हो जाए किसका object की size का मलब यह भी magnification का ही वेलू दिगी है तो यह अच्छा question हो गया तो देखो इसको देखते है magnification यहां पर 1 by 2 दिया पर ही starting में देखो क्या दिया गया है कि यहां पर u दिया गया है u दिया गया है minus 60 cm यह आपको खुछ जर्ज करना पड़ेगा minus क्यों लिए क्योंकि distance आप object है mirror कौन सा बोला गया है कान के mirror बोला गया है starting में ही और m के value दिगी है 1 upon 2 तो यह magnification दिया गया है 1 upon 2 है तो पहले student देखो दिखान से अब पुछा गया है कि जब magnification 1 upon 3 हो जाए जब magnification 1 upon 2 है तो उस case में object 60 cm की distance पर है अब बोला गया है कि जब magnification 1 upon 3 हो जाएगा तो उस case में u की value कितनी आएगी यहीं पुछा गया है यह question मार के question का मतलब समझ दो क्या है जब magnification 1 upon 2 है तो u की value इतनी है जब 1 upon 3 हो जागा तो यहीं question पुछा गया student और इस question को हमें समझना पड़ेगा तो यह question बहुत important हो गया है तो इसको हमें देखो करना होगा और कैसे करेंगे question का मतलब समझ गए तो एक बात या दखना कि magnification के value change हो जाए you change हो सकता है लेकिन जो focal length होती है एक mirror का जो focal length होता है आप object कहीं रखो जिसे mirror है mirror से आप 60 cm दूर रखो 20 cm दूर रखो object पास आए चाहें दूर जाए एक mirror की अपनी focal length fix होती है focal length कभी बदलती हैं समझ लो और हर जितना mirror बड़ा होगा छोटा होगा उसका एक अपना focal length होता है तो एक गाम कर लेते हैं लोग कि इसका focal length निकाल लेते हैं m पता है, u पता है तो इस case में focal length نिकाल लो तो focal length निकाल सकते हैं कि नहीं देखो कैसे निकालेंगे तो यहाँ पर student यूज करते हैं concept m equal to i upon o नहीं लेंगे बस minus v upon u लिखेंगे i upon o लिखना है कोई मतलब भी नहीं है क्योंकि यहाँ पर image का size कुछ दिया ही नहीं गया है तो magnification कितना दिया गया है और यह minus v upon u kiatna दिया गया है minus 60 दिया क्या है तो यहाँ से कर जागा यह two 60 भी कर जागा 30 बार में यहाँ से student जो v के value आ गया zeigt इषाट में 30 cm यह v का value आ गया देख लो कैसे क्या गया है m equal to minus v upon u था तो minus formula में था v upon u u क्या है minus 60 minus minus plus हो गया 2 से 60 कर गया 30 बार में v आ गया 30 cm plus में आ गया तो यह v हो गया यह u दिया ही गया है तो अब बताओ v पता है u पता है तो यहां से focal end आ सकता है कि नहीं आ सकता है तो यहां पर हम लोग apply कर देंगे apply mirror formula तो mirror formula क्या पढ़े है 1 upon f equal to 1 upon v plus 1 upon u पढ़े है तो focus end पर निकाल लेते हैं तो 1 upon f equal to 1 upon v v कितना है 30 cm यह plus में है और u किसमें है negative में है तो plus minus minus हो जागा तो minus 1 upon 60 हो जागा समझे हो ने minus कैसे है u minus में था तो plus minus minus तो यहां पर lcm ने लो 30 60 का lcm 60 आएगा तो यहां पर इस चीज़ को करो तो कितना जागा आपका तो ध्यान से आगा देखोगे तो focal length जो आ जागा प्लस 60 में आ जाएगा क्योंकि आपका देख सकते हो ना कि 1 upon v और minus यह formula में देखोगे तो 1 upon f equal to 1 upon v प्लस 1 upon u तो focal length देखोगे ध्यान से तो कितना जाएगा तो focal length यहां पर आ जागा कितना बताओ 60 आ जाएगा तो यह जाएगा 60 cm यह हो गया focal length तो यहां पर देख सकते हैं चेक कर लेते हैं केमरे में तो के स्टुडियन देखो देख रहागा अच्छा से अब लोगो focal length यह आप देखो 60 आ गया है अब इसके पर लोगो क्या करते हैं तो फिर से देखो क्या दिया है कि magnification अब बाइ 3 हो जाएगा तो magnification का वैलू क्या होता है बता हो फिर से लगाओ क्योंकि focal length सबकी एक fix होती है तब यहाँ पर magnification 1-5C दिया है minus V upon U हम लोग क्या करते है U पता हो जाए किसी तरह से देखो अगर यहाँ से F दिया है अगर V पता कर लेते हैं V पता कर लेते हैं तो F और V से U निकल जागा mirror formula से तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर M के value 1-5C रख देते हैं minus V upon U तो यहाँ से न तो V पता है और इसका हमें U पता ही नहीं है तो यहाँ से minus V upon U तो यहाँ से U तो आई जाएगा U equal to आ जाएगा minus 3V हो जाएगा बलब U के value आ गई minus 3V अब V अगर निकल जाए किसी तरह से तो रख देंगे यहाँ पर U आ जाएगा यहीं U पुछा गया है कि कहां आप जिर को रखा जाए U पुछा गया है तो यहाँ पर apply करते हैं फिर से again mirror formula तो again apply mirror formula तो 1 upon F equal to क्या हो जाएगा 1 upon V plus 1 upon U इसको equation first मान लेना इसी में उन्हों पूट कर देंगे पर तो यह माइनस हो जाएगा 3B क्या था 15-3 भी था यहाँ से student क्या करोगे 1 upon 60 equal to 1 upon V यहाँ से common लेलो तो यह हो जाएगा 1 minus 1 upon 3 हो जाएगा यहाँ से L समर्ण लेलो तो 1 upon 60 equal to कितना हो जाएगा 1 upon V 3 बंजा 3 3 में से बंजाएगा ये 2 आपां 3 हो जाएगा और ध्याहां से देखो तो ये 3 से कर जाएगा 20 बार में अगर नीचे नीचे कट रहा है तो काट सकते हो और क्राश मल्डिप्राई कर दो वही कावन में धख करेगो तो वही हो जाएगा क्या पट करेंगे v equal to 40 तो पूर्ट यहां लिख देना कि v equal to 40 in equation first तो equation first कितना है u equal to minus 3v तो u कितना हो जाएगा तो minus 3 into v कितना है 40 है तो यहां सो जाएगा minus 120 centimeter मलब कि अगर object को mirror से 120 centimeter minus का मनदब क्या left में अगर mirror से left में 120 centimeter के distance पर object को रख दिया जाए तो उसका magnification 1 upon 3 हो जाएगा मलब कि अगर magnification 1 upon 3 हो जाएगा तो u कितना हैगा minus 120 आएगा तो यह बहुत अच्छा question है हो सकता है यही पर question देदे कि u minus 80 है तो magnification 1 upon 3 है तो बताओ जब magnification 1 upon 6 होगा तब u कितना होगा तो सिंपल सा question है बस इतना लंबा चला statement लिखा है question का मलब यहीं था कि यूँ इतना है तो magnification इतना है तो अब बताओ कि magnification इतना हो जाए तब यू कितना होगा तो ऐसे question में एक काम करो कि focal length निकालो तो focal length अगर निकल गया तो focal length एक बार आ जाता ही mirror का तो वह constant हो जाता है भाले आप जिर कितना ही दूरी पर रहे पास रहे दूर रहे focal length में सा तो देख सकते हो कि focal length जो आया है उस focal length का यूश हम यहाँ पकर लिए है और इसके बाद यहां से आपका answer आ गया है तो इसको आप note कर लो बहुत important question था इसको लगा जाना triple star ऐसे question करोगे तो आपका दिमाग अच्छे से growth करेगा और feel आएगा इसको note किजिए okay student तो देखिए आपके लिए दो question आप दे दिये गए हैं और इसको आपको comment section में comment करके जवाब देना है और बताना है कि इसका answer क्या होगा और यह दोनों question बहुत important है तो इसको try किजिएगा और जैसे माज पढ़ाएं उसी लिए question दिये हैं तो आसानी से कर लोगे और इसको comment section में comment करके जरूब बताना तो मैं सबकावेट करोगा और देखोंगा कितने लोगों ने जवाब दिया है तो आप लोग जरूब बताएगा और अगले वीडियो में नाम भी लेंगे कि किन-किन बच्चों ने इसका जवाब दि किजिएगा और जम करके आप लोग वीडियो को शेर किजिए और लाइक कमेंट करते रहो अच्छे से ताकि हमको भी एक जिसे एक motivation मिलता रहता है कि नहीं आप हम भी अच्छा कर रहे हैं तो आप लोग जरूब बताएगे कि नहीं कैसा लगा और इसका आप लोग comment section में comment कर कर दो